नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, लोकसभा चुनाव के नजदीक आते ही जनता दल यूनाइटेड में नेताओं का बगावत शुरू हो गया है। पहले अभय कुशवाहा ने jdu छोड़कर राजद का दामन थामा और औरंगाबाद से लोकसभा सीट भी उनको मिल गया, तो वहीं दूसरी तरफ अब रुपौली की जदयू विधायक bima bharti ने भी nitish kumar का साथ छोड़ दिया है। उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और कल ही उनको तेजस्वी यादव ने राजद में शामिल भी करा लिया। ये तस्वीरें सब कुछ बता रही हैं कि bihar की राजनीति में आगे क्या होने वाला है। एक तरफ लोकसभा चुनाव को लेकर lalu यादव लगातार दांव चल रहे हैं। महागठबंधन में सीट शेयरिंग से पहले ही उन्होंने अपने सीटों पर उम्मीदवारों को सिंबल देना शुरू कर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ एनडीए के अंदर जनता दल यूनाइटेड लगातार कमजोर होते नजर आ रही है। पहले फ्लोर टेस्ट के दौरान ये देखने को मिला, लेकिन अब ये बगावत खुलकर सामने आ गई है। रुपौली की विधायक है bima bharti, लगातार वो jdu की विधायक रही हैं, लेकिन अब जिस तरीके से फ्लोर टेस्ट के दौरान उनके बेटे और उनके पति को अरेस्ट कर लिया गया, उसके बाद से नाराजगी bima bharti की लगातार थी और अब उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और राजद का दामन थाम लिया है। लेकिन बात केवल इतनी नहीं है, बात यह है कि bima bharti को राजद पूर्णिया से लोकसभा चुनाव लड़ाने जा रही है और इससे पप्पू यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं। वही पप्पू यादव जो कुछ दिनों पहले ही अपनी पार्टी जन अधिकार पार्टी को उन्होंने कांग्रेस में विलय कराया और उम्मीद में थे कि महागठबंधन में यह सीट पूर्णिया की कांग्रेस के खाते में आएगी, कांग्रेस उनको उम्मीदवार भी बनाएगी, लेकिन उससे पहले lalu यादव ने फिर ऐसा दांव चला है कि पप्पू यादव की परेशानी बढ़ गई है। और देखिए, पप्पू यादव ने तो यहां तक लिख दिया है कि ना कांग्रेस छोड़ेंगे और उसके अलावा वो लिखते हैं कि दुनिया छोड़ देंगे लेकिन पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। तो इससे आप उम्मीद लगा सकते हैं कि किस प्रकार का घमासान अभी महागठबंधन में होने जा रहा है। पूर्णिया सीट में एक बड़ी लड़ाई आपको देखने को मिल सकती है। बीते कई महीनों से पप्पू यादव लगातार उस क्षेत्र में काम कर रहे थे और उसके बाद, अ, उनकी मुलाकात रात में lalu यादव और तेजस्वी यादव से होती है। दिन में अगले दिन वो दिल्ली जाते हैं, अपने पार्टी का विलय करते हैं, लेकिन उसके बाद का जो माजरा है वो पूरी तरह से अलग देखने को मिल रहा है। jdu की विधायक bima bharti वो पार्टी से इस्तीफा देती हैं, राजद का दामन थामती हैं और साफ कहती हैं कि अगर lalu यादव, तेजस्वी यादव, राबड़ी देवी चाहें कि पूर्णिया से मैं लड़ूं तो मैं लड़ूंगी। और वहां के जो वर्तमान सांसद हैं संतोष कुशवाहा jdu के, उनको बिल्कुल भी हरा कर दिखाऊंगी और राजद का झंडा पूर्णिया में बुलंद करूंगी। और उसी के बाद से अब संशय पप्पू यादव के आ, मैदान में उतरने को लेकर बरकरार हो गया है, क्योंकि एक तरफ कहां कांग्रेस से उम्मीद लगाए बैठे थे, लेकिन कांग्रेस तो कुछ बोल ही नहीं पा रही है। उसे तो मालूम ही नहीं कि bihar में आखिरकार चल क्या रहा है। हर सीट पर महागठबंधन के सहयोगी दल कैंडिडेट देते जा रहे हैं, लेकिन कांग्रेस ना कुछ बोल पा रही है ना कुछ कर पा रही है और लगातार केवल और केवल अपने केंद्रीय नेतृत्व की ओर देख रही है कि शायद उधर से कुछ संकेत मिले तो वो कदम आगे बढ़ाए। तो bihar की राजनीति में एक तरफ जनता दल यूनाइटेड के अंदर बगावत देखने को मिल रही है, पार्टी के नेता लगातार nitish kumar का साथ अब छोड़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ राजद अपना दांव चलते जा रही है और इस दांव में इस बार पप्पू यादव भी फंस गए हैं। तो देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि पूर्णिया की लड़ाई में आखिरकार किसके किसके बीच आमने सामने की लड़ाई होती है। क्या राजद bima bharti को ही सिंबल देकर मैदान में उतारेगी, क्योंकि उन्होंने पार्टी से इस्तीफा देकर राजद का दामन थामा है, तो मान के चलिए कि उनका लोकसभा का टिकट तो जरूर पक्का होगा और इसीलिए उन्होंने jdu छोड़ा भी होगा। लेकिन इन सब में आखिरकार पप्पू यादव कहाँ हैं, पप्पू यादव क्या करेंगे? क्या मधेपुरा में उनके लिए जगह बनाई जाएगी या फिर वो ऐसे ही राह ताकते रह जाएंगे और उनको कुछ नहीं मिलेगा? तो घमासान लगातार महागठबंधन में है, लेकिन बगावत जनता दल यूनाइटेड में देखने को मिल रही है। आगे भी अपडेट देते रहेंगे, बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।